Hello friends, welcome to my YouTube channel bull markets. आपको ये कोई भी बता देगा कि कौन से stock में आपको इन्वेस्ट करना है, लेकिन आपको ये कोई नहीं बताएगा कि आपको कौन से stocks को अवॉइड करना है। आज मैं आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बताऊंगा कि कौन से stock से आपको दूर रहना है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले आपको ये देखना है कि कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है। आपको High Debt कंपनीज को स्ट्रिक्टली अवॉइड करना है और जनरली Low Debt या फिर Zero Debt कंपनीज को आपके पोर्टफोलियो में शामिल करना है। इसके दो फायदे हैं कि अगर कोरोना जैसा कोई पेंडेमिक आता है तो इसके वजह से कंपनी के ऊपर कोई इंटरेस्ट पेमेंट का प्रेशर नहीं होगा, और दूसरा फायदा यह है कि इससे यह पता चलता है कि कंपनी का मैनेजमेंट काफी अच्छे से काम कर रहा है, जिसकी वजह से उन्हें लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ रही है। तो आपको यहाँ ये देखना है कि कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है और आपको High Debt कंपनीज को स्ट्रिक्टली अवॉइड करना है। सेकेंड चीज आपको ये देखनी है कि कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी कितना है। अगर 0 टू 10% है तो आप उन कंपनीज को स्ट्रिक्टली अवॉइड कीजिए। 10 टू 20% है जिसे ओके ओके माना जाता है। 20 टू 30% गुड कैटेगरी में आती है और अबव 30% अगर रिटर्न ऑन इक्विटी होता है तो उसे एक्सीलेंट माना जाता है। आइडियल रूल ये है कि अगर 15% के नीचे रिटर्न ऑन इक्विटी है तो आप उन कंपनीज को स्ट्रिक्टली अवॉइड कीजिए और अगर अबव 15% है तो आप उन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आपको तीसरी चीज किसी कंपनी में ये देखनी है कि कंपनी के प्रमोटर ने उसके शेयर्स प्लेज किए हैं कहीं किसी बैंक के साथ में। अगर आप किसी भी कंपनी में प्रमोटर प्लेजिंग देखते हो तो उस कंपनी को स्ट्रिक्टली आप अवॉइड कीजिए। चौथी चीज आपको ये देखनी है कि कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग। जनरली आपको लॉस मेकिंग कंपनी से दूर रहना है। आपको सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज को आपके पोर्टफोलियो में शामिल करना है। कंपनी के profits year on year grow करने चाहिए। आपको ऐसी कंपनीज में लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए। आपको नेक्स्ट चीज ये देखनी है कि कंपनी Capital Intensive इंडस्ट्री को बिलोंग करती है या नहीं, जैसे कि टेलीकॉम सेक्टर हो गया या फिर एयरलाइन सेक्टर हो गया। टेलीकॉम सेक्टर में हैवी स्पेक्ट्रम चार्जेस पे करने पड़ते हैं, फिर उनको टावर इरेक्शन के लिए पैसे लगते हैं, तो आप ऐसे सेक्टर को अवॉइड कीजिए जो Capital Intensive इंडस्ट्री को बिलोंग करते हैं। आपको इन कंपनीज को भी अवॉइड करना चाहिए जैसे कि Penny Stocks, PSU companies, क्योंकि यहाँ पे मैनेजमेंट का प्रॉफिट मोटिव नहीं होता है। किसी भी रिकमेंडेशन या टिप पे आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। कंपनी का अगर सेल्स ग्रो नहीं कर रहा है तो आप इन कंपनीज को भी अवॉइड कीजिए। Cyclical Stocks जैसे कि सीमेंट या फिर शुगर stocks को भी आपको अवॉइड करना चाहिए। कंपनी का अगर मैनेजमेंट अच्छा नहीं है तो आप इन कंपनीज को भी स्ट्रिक्टली अवॉइड कीजिए। Thanks for watching guys. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।